तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने samsung मोबाइल को हैंगिंग होने से बचा पाएंगे, या फिर हो क्या कह सकते हैं अगर आपका samsung का मोबाइल हैंग हो रहा है या बोल सकते हैं लैग हो रहा है तो उसको कैसे सोल्यूशन करें या बोल सकते हैं कैसे उस प्रॉब्लम को सल्यूट करें। तो आगे आपको बताने वाला हूँ। जो मैं आपको आपको टिप बताने वाला हूँ, ये टिप मैंने अपने मोबाइल पर खुद को फॉलो करके रखी है और मुझे उसका रिजल्ट अच्छा मिला है, या बोल सकते हैं हंड्रेड परसेंट मुझे वहाँ पर रिजल्ट मिला है जो कि मैंने टिप फॉलो करी है। आप भी अगर उस टिप को फॉलो करेंगे तो काफी हद तक आपके मोबाइल में हैंगिंग होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ samsung मोबाइल अगर हैंग होता है तो उसका सोल्यूशन या फिर बोल सकते हैं उसके टिप्स बताने वाला हूँ। यहाँ पर सबसे पहले जो टिप है उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल के माई फाइल्स में। माई फाइल्स की सेटिंग्स आप उसमें चले आएंगे माई फाइल में। माई फाइल में जाने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले जाना है एनालाइज स्टोरेज में। जैसे ही आप एनालाइज स्टोरेज में करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो आपकी मोबाइल की वो मेमोरी है कितनी परसेंट बढ़ी हुई है। अगर आपकी मोबाइल की परसेंट 80 के एबव है तो आपको उसको खाली कर लेना है। मैक्सिमम आपको 60 या 70% तक ही उसको भरना है, ज़्यादा ज़्यादा 80% तक। जितना ज़्यादा आप उसको भर लेंगे 80, 85 के ओवर अगर आप उसको भरना चालू कर देंगे तो वहाँ पर आपका मोबाइल हैंग होना या लैग होना चालू हो जाएगा। तो हमेशा आप अपने मोबाइल को 80 के अंदर ही अंदर रखें, 80 के ऊपर कोशिश ना करें कि 80 के अबव भी वो अगर होगा तो वहाँ पर आपको हैंगिंग के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले उसको कम कर लेना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे एनालिसिस कर सकते हैं कि कहाँ कहाँ आपके ज़्यादा है। लाइक वीडियोस मेरे पास वन पॉइंट जी बी की हैं, ये सब चीज़ें आपको पेवरा मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको जो मेन चीज़ देखना है कि रिसाइकिल बिन में आपके पास डेटा कितना पड़ा है। 17.40 जीबी का मेरे पास रिसाइकिल बिन में डेटा पड़ा हुआ है। और यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा माई फाइल में भी मेरे पास है, रिसाइकिल बिन में, गैलरी में भी है, वॉइस रिकॉर्डर में भी है। तो आपको सबको डिलीट मार लेना है। तो लाइक यहाँ पर माई फाइल में हूँ, माई फाइल में आपको रिसाइकिल बिन में जाना होगा। रिसाइकिल बिन में जाने के बाद आपको यहाँ से उसको एम्प्टी कर लेना है। माई फाइल के बाद आपको जाना है यहाँ पर गैलरी में। गैलरी में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ थ्री लाइंस में, यहाँ जाना है रिसाइकिल बिन में। यहाँ पर आपको जो कि वहाँ पर दिख रहा था कि आपके रिसाइकिल बिन में डेटा पड़ा है, तो आपको यहाँ पर एम्प्टी में कर लेना है और इसको यहाँ से पूरा डिलीट कर लेना है। मतलब कि रिसाइकिल बिन को भी आपको यहाँ पर पूरा खाली कर लेना है। और जितनी भी आपके जो फालतू की ऐप्स जो आप यूज़ नहीं करते या भी बोल सकते हैं अनयूज्ड ऐप हैं, आपको उनको भी डिलीट कर देना है। और फालतू की जो भी आपके पास वीडियोज़ या फोटोज़ हो, इमेज हो, जो ज़्यादा आपके काम की नहीं है, सब चीज़ों को आपको वहाँ से डिलीट कर देना है। तो यहाँ पर इससे फ़ायदा क्या होगा, जितनी कम आपकी मोबाइल की मेमोरी बच होगी उतना ज़्यादा आपका मोबाइल स्पीडली या फिर बोल सकते हैं स्मूथली वर्क करेगा। तो ये सबसे पहला मेथड यही है, सबसे पहली टिप यही है कि आपको अपने मोबाइल की जो मेमोरी है उसको कम करके रखना है।
तो ये यहाँ पर देख रहे हैं हो रहा है, डिलीट हो रहा है। जैसे ही डिलीट होता है तो मैं आगे आपको बताता हूँ नेक्स्ट स्टेप आपको करना क्या है। मैं आपको कोई डेवलपर ऑप्शन वाला ऑप्शन नहीं बताने वाला, क्योंकि डेवलपर वाला सभी बताते हैं, आपको पता हुआ एनिमेशन में जाके वो कर लेना, बट वो ज़्यादा कोई काम का होता नहीं है। सकते हैं दोस्तों ये डिलीट हो गया है। अब मैं आपको वापस ले जा रहा हूँ यहाँ माई फाइल में। माई फाइल में जाने के बाद मैं आपको ले जा रहा हूँ यहाँ पर एनालाइज स्टोरेज में, और अब आप देखेंगे मेरे पास कितनी मेमोरी यहाँ पर फ्री दिख रही है, 57% आपको दिख रहा होगा, जो कि पहले 84% मेरी भरी हुई थी, अब यहाँ 57 मेरी भरी हुई है, मतलब लगभग 50% मेरे पास यहाँ पर अब मेमोरी फ्री हो गई है। तो अब मेरे मोबाइल की चलने की स्पीड भी यहाँ पर काफ़ी हद तक स्मूथ हो गई होगी। यहाँ पर अब तो ये काम हो गया, जो मेजर काम है आपका यही है कि आपको अपने मोबाइल की मेमोरी को फ्री कर देना है। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर बैटरी एंड डिवाइस केयर पे, आपको दिख रहा होगा, आपको इसके अंदर जाना है। इसके अंदर जाने के बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर जाना है मेमोरी वाले ऑप्शन पे, आपको दिख रहा होगा इस मेमोरी वाले ऑप्शन पे जाना है। इसमें जाने के बाद आपको यहाँ पर सारी रैम में जो भी आपके बैकग्राउंड में जो भी ऐप्स यूज हो रही होंगी सब मिल जाएंगी। आपको दिख रहा होगा क्लीन नाउ 1.5 जीबी की, जो भी ऊपर दिख रहा होगा 4 जीबी की रैम है, जिसमें से 825 एम बी मेरे पास अवेलेबल है, बाकी सब फुल है। तो आपको उसको यहाँ से क्लीन नाउ पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जितने भी बैकग्राउंड में सब एक्टिविटी चल रही होगी सब बंद हो जाएगी और वो नॉर्मल में हो जाएगा और आपकी वहाँ पर रैम खाली हो जाएगी। उसके बाद आपको करना क्या है, बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक ऑप्टिमाइज हो गया है, नहीं तो आपको यहाँ पर इसको ऑप्टिमाइज भी करना रहता है। कैसे, लाइक मैंने यहाँ पर ऐप खोली, मैं बाहर आ गया हूँ। अब यहाँ पर आप जाएंगे तो एक ऐप खुल जाएगी, तो आपको यहाँ से उसको ऑप्टिमाइज कर लेना है। तो डेली आपको ऑप्टिमाइज कर लेना है और मेमोरी जो भी है उसको फ्री कर लेना है। उससे भी आपको काफ़ी हद तक आपको बहुत ही अच्छा उसका रिजल्ट मिलने वाला है। ये जो मैंने ये जो मैंने आपको दो टिप बताई है, मैंने खुद अपने अपने मोबाइल में फॉलो करी हुई है और उसका रिजल्ट मुझे बहुत अच्छा मिल रहा है। तो उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ही मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।